नमस्कार मित्रों, मैं दुर्गा प्रसाद मिश्र Mishra Sanskrit Prabodh इस चैनल पर आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। हम लोग shishupal vadh को पढ़ रहे हैं। पहले हम लोगों ने बारह श्लोकों को पढ़ लिया है। अब यहाँ पर कवि महर्षि नारद के द्वारा भूतल पर पदार्पण का वर्णन करता है। अर्थात नारद जी के पैर जमीन पर लगने के पहले ही भगवान श्री कृष्ण अपने सिंहासन से उठ करके नारद जी के सत्कार के लिए खड़े हो गए और तब नारद जी ने पैर रखे। और जब नारद जी ने पैर रखे तो उनके पैरों का इतना वजन था कि पृथ्वी को धारण करने वाले जो नाग वो बड़े मुश्किल से पृथ्वी को संभाल पा रहे थे। अर्थात उनके फण जो थे बड़े मुश्किल से उठाने पर भी झुके जा रहे थे उनके फन। इस प्रकार के फनों वाले जो फणी थे उन फणियों के द्वारा धारण किया गया यह पृथ्वी तल, इस पृथ्वी तल पर नारद जी ने अपने दोनों चरणों को भगवान श्री कृष्ण के सम्मुख स्थापित किया। इसी बात को इसमें बता रहे हैं। अथ प्रयत्नोन्नमिता नमत् फणैर्धृते कथंचित् फणिनां गणैरधः निधायिषातामभिदेवकी सुतं सुतेन धातुश्चरणौ भुवस्तले। अथ अथ माने इसके बाद में, इसके बाद अर्थात जब श्री कृष्ण जी उठ गए इसके बाद में प्रयत्न उन्नमित, प्रयत्न मतलब बलपूर्वक, उन्नमित यानी उठाने पर भी, उन्नमित यानी उठाना, तो बलपूर्वक उठाने पर भी आनमत, आनमत यानी दबे जा रहे हैं। क्यों भैया, कौन बलपूर्वक उठा रहा है? तो जो नाग हैं, फणिनाम गणैः, फणि कहते हैं नाग को, फणाः सन्ति येषां ते फणिनः, तो जिनके फन होते हैं उनको फणियाँ कहते हैं यानी कि सर्प कहते हैं। और फणिनाम गणैः यानी कि सर्पों के समूहों के द्वारा प्रयत्न माने बड़ी प्रयत्न से चेष्टापूर्वक उन्नमित यानी उठाने पर भी, लेकिन मुनि के जब पैर जमीन पर पड़े तो उस वजन के कारण आनमत यानी कि झुके जा रहे हैं फणई यानी फण जिनके। बात समझ में आई कि नहीं? प्रयत्न से उठाए जाने पर भी जिनके प्रयत्नेन उन्नमिताः तथापि मुनिपादन्यास भारात, मुनि के पैर के जो स्थापित करने के वजन के कारण झुके जा रहे हैं। आनमंत्याः फणाः येषाम, ऐसे जो फणियों के गण हैं उन गणों के द्वारा अधः मने नीचे कथ धृते कथंचित धारण किया गया है। कथंचित माने जैसे तैसे, कौन? भुवस्थल, भुवस्थल यानी कि पृथ्वी का तल, पृथ्वी का जो तल, उस तल पर, पृथ्वी की सतह पर धातु धातु सुतेन, धाता कहते हैं ब्रह्मा को, सुतेन माने नारद के द्वारा। ब्रह्मा के सुत के द्वारा चरणों यानी चरणों को निधाईशाताम यानी कि स्थापित किया गया अभिदेव की सुतम। यहाँ पर लक्षणेनाभि प्रति मुख्य सूत्र से अव्ययभाव समास हुआ है। देवकी सुतम अभि इति अभिदेवकी सुतम, अभ्यग्नि सुलभा पतंत इस प्रकार से वहाँ पर अव्ययभाव होता है। तो अभिदेवकी सुतम में देवकी सुतम अभि माने सामने, देवकी सुत यानी भगवान श्री कृष्ण के सामने, धातु सुतेन यानी नारद जी ने, विधाता के सुत ने चरणों को भूवस्थल पर, जो भूवस्थल कैसा है, कथनचित माने जैसे तैसे धृत माने धरा गया है, किसके द्वारा? फणियों के गणों के द्वारा, उस पर अधा माने नीचे चरणों को अभी देवकी सुत के सामने निधाई शाताम यानी कि स्थापित किया किसने? नारद जी ने।
जी ने।
इसी बात को जो है, और यहाँ पर देखिए, अब बात समस्या ये है कि ऐसा हुआ क्या कि नारद जी के चरणों के कारण इतना भूतल का वज़न बढ़ गया कि नागों को, नागों के समूहों को अपने चरण, माने अपने फणों को, माने उनके फण झुके जा रहे थे और उन्होंने बड़ी प्रयत्न करके उनको उठाया, फिर भी झुके जा रहे थे, ऐसा हुआ नहीं। लेकिन कभी ऐसी कल्पना कर रहा है, इसलिए यहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार है। माने फनों, फन क्या झुके, क्या उठाए गए, दोनों काम नहीं हुए, ना तो उठाए गए ना तो झुके, दोनों काम नहीं हुए, फिर भी ये दिखाया गया है। बात समझ में आई कि नहीं?
हम्म।
यहाँ पर असंबंध में भी संबंध दिखाया गया है। किसके लिए? ताकि मुनि का जो पूजनीयत्व है, मुनि की महिमा है, वह अत्यंत हाँ मुनि की, मुनि का गुरुत्व, मुनि का गौरव का विस्तार दिखाने के, विस्तार करने के लिए यहाँ पर ये अतिशयोक्ति का अतिशयोक्ति अलंकार का प्रयोग कवि ने किया है।
गुरुत्व है। क्या है?
ठीक है, अब इसको हम एक बार शब्दार्थ फिर से देख लेते हैं कि अथ माने श्री कृष्ण के उठ खड़े होने के बाद धातु धातु यानी ब्रह्मदेव के सुतेन यानी मानस पुत्र महर्षि नारद द्वारा प्रयत्नोन्नमिता नमत फणि, बड़े यत्न से ऊपर उठाने पर भी भार से झुके हुए फण वाले फणिनाम गण ही यानी सर्पों के समूहों के द्वारा अधः कथनचित धृत्य नीचे की ओर किसी प्रकार धारण किए गए भूमि तल पर, भूवस्थल पर अभिदेव की सुतम माने कि श्रीकृष्ण के सामने चरणों निधाई शाताम अपने पैर रखे गए। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि प्रयत्नोन्नमिता तथापि मुनिपादन्यास भारात आनमंत्याः फणाः येषाम। यहाँ बहुव्रीहि हुआ है प्रयत्नोन्नमितानुमत फण ही में, और देवकी सुतम अभी माने लक्ष्यीकृत देवकी सुत के सामने यानी श्री गण के सामने लक्षण प्रत्या मुख्य सुत यहाँ पर बेभाव हुआ है, और निधाई यानी कि निहित यानी स्थापित किए गए, रखे गए, और फनों का यहाँ नमन और उन्नमन यानी उठाना और झुकना के साथ संबंध न होने पर भी मुनि के गौरव के लिए वहाँ पर संबंध का विधान किया गया है, इसलिए यहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार हो जाएगा। ठीक है, तो शब्दार्थ भी यहाँ पर हमको याद रखना है और सामान्य रूप से समास का भी ज्ञान होना चाहिए। चलिए अब बता रहे हैं कि श्री कृष्ण ने नारद जी की पूजा की, इस पूजा का वर्णन कर रहे हैं। तमर्घ्यमर्घ्यादिकयादि पुरुषः सपर्यया साधु सपर्यपूपुजत गृहानुपैतुम प्रणयादभीप्सवो भवन्ति ना पुण्यकृतां मनीषिणः। ये अर्थांतर न्यास है, यहाँ पर कौन सा अलंकार है?
अर्थांतरन्यास
पूजा के चक्कर में एक अर्थांतर न्यास जो है, एक सूक्ति बढ़िया सुंदर सी यहाँ पर कवि ने रख दी है, हमारे सामने प्रस्तुत की है। देखिए, तम तम यानी कि नारदम, तम यानी कि नारदम, कैसे नारदम?
नारदम।
अर्घ्यम, अर्घ्यम यानी कि पूजनीय, अर्घ्यम माने और किसके द्वारा?
पूजनीय।
अर्घ्यादिकया, अर्घ्यादिकया का मतलब है अर्घ्य माने कि पूजन सामग्री है आदि में जिसके, तो अर्घ्य, देखिए पहले अर्घ्य का अर्थ है पूजनीय और दूसरे अर्घ्य मतलब है पूजनीय, पूजन योग्य सामग्री, पूजा करने के लिए जो सामग्री है, तो अर्घ्यादिकया यानी कि पूजा करने योग्य सामग्री है आदि में जिसके इस प्रकार की जो सपर्यया, सपर्यया माने पूजा के द्वारा आदि पुरुष, आदि पुरुष यानी कि श्री कृष्ण पूछा जाएगा, आदि पुरुष कहा श्री कृष्ण, चिरंतन मुनि कहा श्री कृष्ण, सह माने श्री कृष्ण, साधु यानी सम्यक प्रकारेण पर्यपूपुजत यानी कि पूजा की, सम्यक प्रकार से उन श्री कृष्ण ने पूज्य महर्षि नारद की पूजा की।
हम्म। श्री कृष्ण। श्री कृष्ण की
सपर्या शब्द का अर्थ पूजा, नमस्या माने पूजा, अपचिति माने पूजा, और पूजा माने तो पूजा होता ही है, परिचर्या माने भी पूजा।
पूजा। पूजा। पूजा। हम्म। पूजा।
अब देखिए यहाँ पर इसी बात के लिए एक अर्थांतर न्यास जो है उपस्थित कर रहे हैं। गृहानुपैतुम प्रणयादभीप्सवः, गृहान माने घरों को। देखिए गृह शब्द पुल्लिंग में भी होता है, गृह शब्द, लेकिन तब बहुवचनांत ही रहता है हमेशा।
पुलिंग में भी होता है।
गृहाम गृहे गृहाणि तीनों में नपुंसकलिंग, और गृहाः ऐसा नहीं, गृह गृह गृहाः नहीं चलेगा, गृहाः गृहान गृहैः, बात समझ में आई कि नहीं, बहुवचन में रहेगा।
वहाँ पे पुलिंग केवल पुलिंग में ही रहेगा बहुवचन में रहेगा।
तो गृहान उपैतुम, घरों को उपैतुम माने उप, ए, माने उप माने समीप में, और इन धातु का अर्थ है आना, माने कि समीप में आने के लिए, घरों में आने के लिए, प्रणयात माने प्रेम से, अभीप्समः माने इच्छुक होते हैं, इच्छुकाः भवन्ति, मनीषिणः विद्वान लोग होते हैं।
हम्म।
लेकिन अपुण्यकृताम न, अपुण्यकृताम का मतलब है अपुण्य करने वाले, यानी कि पाप कर्म जो करने वाले, जो पुण्य को नहीं करते हैं, उनके घरों में न नहीं अभीप्सवः इच्छुक होते हैं। अभीप्सव मतलब इच्छुक, अभीप्सु यानी इच्छुक होते हैं, मनीषिण यानी विद्वान लोग, उनके घरों को जाने के लिए मनीषी लोग इच्छुक नहीं होते।
हम्म। नहीं होते।
यानी हमारे बड़े पुण्य है, हमारे बड़ा सौभाग्य है जो हमारे घर में मनीषी नारद जी आए हैं।
आए।
बात समझ में आई कि नहीं?
हम्म।
तो देखिए आदि पुरुष यानी कि आदि पुरुष श्री कृष्ण ने सह श्री कृष्ण अर्घ्यम माने पूज्य, तम माने नारद की, अर्घ्यादिकया माने अर्घ्य इत्यादि सामग्री से, सपर्या माने उत्तम रीति से अर्चना की, साधु माने उत्तम रीति से पर्यपूजत माने अर्चना की, क्योंकि मनीषिण महात्मा लोग अपुण्यकृता माने पुण्य न करने वाले पुण्यम अकृतवताम, गृहान माने घरों को, प्रणयात माने प्रेम से, उपैतुम माने जाने के लिए, अभीप्सव माने इच्छुक न भवंती नहीं होते हैं।
हम्म।
यहाँ पर ये अर्थांतर न्यास है, याद रखिएगा। आदि पुरुषा यानी पुराण पुरुष, सह मने श्री कृष्ण अर्घम पूजा अर्हतीति अर्घ्य, कौन? नारद जी।
नारद जी।
तम नारदम। और अर्घार्थम द्रव्यम अपि अर्घ्यम।
हम्म।
और अर्घ्यादिकया में बहुव्रीहि हुआ है कि अर्घ्यम आदिर यस्याः सा अर्घ्यादिका तया अर्घ्यादिकया, माने कि पूजन सामग्री है आदि में जिसके इस प्रकार की जो सपर्या, सपर्या यानी पूजा, पूजा नमस्या अपचिति सपर्या अर्चा अर्हणा, ये सब क्या है?
पूजा।
समान होते हैं। बात समझ में है कि नहीं?
हम्म।
और यहाँ पर जो है इसके लिए अर्थांतर न्यास अलंकार का प्रयोग है। युक्तंचैतद इति अर्थांतरम न्यस्यति, अर्थांतर न्यास का यहाँ पर प्रयोग किया है।
किया है।
बात समझ में है कि नहीं? संत लोग जो होते हैं वह पुण्य न करने वाले लोगों के घर में, घरों में प्रेम से उपैतुम अभीप्सवः प्राप्तुम इच्छवः न भवन्ति। बात समझ में है कि नहीं?
हम्म।
किंतु पुण्य करने वाले लोगों के घर में ही जाते हैं, इसलिए बड़ी कठिनाई से मिलने वाले नारद जी अथवा संत लोग जो हैं पूज्य होते हैं। इस बात को यहाँ पर इन्होंने अर्थांतर न्यास अलंकार के द्वारा दिखाया है।
ठीक।
ठीक है, इसके साथ ही अगले वीडियो में अगले श्लोकों के साथ हम आपको मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।